Hello friends, welcome to my channel PK commerce study. First of all, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर सब्जेक्ट के क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे। तो आज का क्वेश्चन है, कंप्यूटर क्या है, इसकी विशेषताओं की व्याख्या करें। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्ज़ाम में आया है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है एग्ज़ाम की दृष्टि से, और जनरली हम सभी को कंप्यूटर के बारे में जानना चाहिए, क्योंकि आज के इस मॉडर्न एरा में हम लोग कंप्यूटर से सारे काम को घर बैठे ईज़िली संपन्न कर लेते हैं, जैसे फॉर्म ऑनलाइन करना या फिर ट्रेन का टिकट बुक करना और बहुत सारे कार्य ऐसे होते हैं जिसे हम घर बैठे कंप्यूटर के माध्यम से सारे कार्य को घर से ही कर लेते हैं। तो हम लोगों का यह जानना भी ज़रूरी हो जाता है कि कंप्यूटर क्या है और कंप्यूटर किस तरह से कार्य करता है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि कंप्यूटर क्या है और कैसे काम करता है। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो यूज़र द्वारा इनपुट किए गए डाटा में प्रक्रिया करके सूचनाओं को रिज़ल्ट के रूप में प्रदान करता है। यानी जो यूज़र कंप्यूटर में टाइप करते हैं उसी को प्रोसेस करके रिज़ल्ट के रूप में रिज़ल्ट देता है। अर्थात कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो यूज़र द्वारा दिए गए निर्देशों का पालन करता है। यानी कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो कि वह स्वयं अपने द्वारा कार्य नहीं करता, जो यूज़र टाइप करता है उसी के अनुसार से उसका रिज़ल्ट देता है। जैसे इनपुट में आ जाता है mouse, keyboard, scanner, joystick, mic, webcam, और प्रोसेस में आ जाता है सीपीयू यानी प्रोसेसर, और आउटपुट में आ जाता है मॉनिटर और प्रिंटर। यानी कंप्यूटर का यह सबसे मेन पार्ट होता है। कंप्यूटर हम लोग कीबोर्ड और माउस के माध्यम से हम लोग जो इनपुट टाइप करते हैं वह इनपुट होता है, और जो प्रक्रिया होती है वह प्रोसेस सीपीयू के माध्यम से होता है, और आउटपुट यानी मॉनिटर, मॉनिटर में हमारा जो रिज़ल्ट दिखता है वह आउटपुट होता है। जैसे हम लोग किसी चीज़ के बारे में हम लोग को अध्ययन करना है तो हम लोग बेसिकली हम लोग एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसे एक किसी बच्चे को मैंने पूछा कि टू प्लस टू कितना होता है, तो ये हमारा इनपुट हुआ, यानी हम क्वेश्चन कर रहे हो बच्चे से और बच्चे सोच कर जवाब दिया कि two plus two equal to four होता है। यानी जब वो सोचा, मेमोराइज किया, वो प्रोसेस यानी सीपीयू हुआ, और जो वह रिज़ल्ट के रूप में फोर बताया वह उसका आउटपुट हुआ।
सीपीयू को मेमोरी भी कहा जाता है कंप्यूटर का। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि अब कंप्यूटर की विशेषताएँ क्या-क्या होती है। Features and characteristics of computer. Computer की विशेषताएँ। पहली विशेषता है स्पीड, यानी कंप्यूटर कितना स्पीड से कार्य करता है। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से आप समझ सकते हैं, आप पैदल चलकर भी कहीं जा सकते हैं, फिर भी साइकिल, स्कूटर और कार का इस्तेमाल करते हैं ताकि आप किसी भी कार्य को तेज़ी से कर सकें। मशीन की सहायता से आप कार्य की स्पीड बढ़ा सकते हैं। इसी प्रकार कंप्यूटर किसी कार्य को बहुत तेज़ी से कर सकता है। कंप्यूटर कुछ ही सेकंड में गुना भाग, जोड़ घटाना जैसी लाखों क्रियाएँ कर सकता है। यदि आपको 500 मल्टीप्लाई 44 का मान याद करना है तो आप एक या दो मिनट लेंगे, लेकिन कंप्यूटर सेकेंड समय लेगा और कंप्यूटर ऐसी लाखों गणनाओं को कुछ ही सेकंड में कर सकता है। यानी कार्य को आसान करने में यह कंप्यूटर हेल्प करता है। जैसे इसका कहना है कि आप कहीं जाना चाहते हैं तो पैदल भी जा, चलकर चले जा सकते हैं, लेकिन आप साइकिल या स्कूटर या कार की सहायता लेते हैं। वैसे आपको जोड़ घटाव करना है तो आप अपने कॉपी कलम से भी कर सकते हैं, लेकिन कार्य को आसान बनाने के लिए हम लोग कंप्यूटर में करते हैं ताकि हमारा कार्य जल्दी से हो जाए। दूसरी विशेषता एक्यूरेसी यानी शुद्धता, त्रुटि रहित कार्य करना, यानी पूरी सटीकता के साथ किसी भी काम को पूरा करना कंप्यूटर की दूसरी विशेषता है। कंप्यूटर द्वारा कभी कोई गलती नहीं की जाती। कंप्यूटर हमेशा सही परिणाम देता है, क्योंकि कंप्यूटर तो हमारे द्वारा बनाए गए प्रोग्राम द्वारा निर्दिष्ट निर्देश का पालन करता है। पालन करके ही किसी कार्य का अंजाम देता है। कंप्यूटर द्वारा दिया गया परिणाम गलत दिया जा रहा है तो उसके प्रोग्राम में कोई गलती हो सकती है जो मानव द्वारा तैयार किए जाते हैं। यानी जो कंप्यूटर में हम लोग टाइप करते हैं उसी के हिसाब से वो आंसर देता है, वो गलती कभी नहीं करता, उससे कभी भी कोई मिस्टेक नहीं होता है। गलती तभी हो सकती है जब आप उसमें गलत टाइप करते हैं, तब वह गलत आंसर दे सकता है, लेकिन वे अपने तरफ से कभी गलत आंसर नहीं देता है। हंड्रेड परसेंट वो सिक्योर होता है।
तीसरी विशेषता है ऑटोमेशन, स्वचालित। कंप्यूटर एक बार निर्देश देने पर जब तक कि कार्य पूरा नहीं हो जाता, वह स्वचालित ऑटोमेशन रूप से बिना रुके कार्य करता रहता है। उदाहरण के लिए जब कंप्यूटर से प्रिंटर को सौ पेज प्रिंट करने का कमांड दे तो पूरे सौ प्रिंट करने के बाद ही रुकेगा। इन सभी कार्यों को करने के लिए कंप्यूटर को निर्देश मिलते हैं, वह उन्हीं के आधार पर उनको पूरा करता है। यह निर्देश कंप्यूटर के प्रोग्रामों, सॉफ्टवेयर के द्वारा मिलते हैं। हर काम को करने के लिए अगला प्रोग्राम सॉफ्टवेयर होता है। यानी जो निर्देश दिया जाता है उसके अनुसार से कंप्यूटर अपना कार्य निरंतर करता रहता है, वह रुकता नहीं है। चौथी विशेषता है अस्थायी भंडारण क्षमता यानी परमानेंट स्टोरेज। कंप्यूटर में प्रयुक्त मेमोरी को डाटा या सूचना और निर्देशों के अस्थायी भंडारण के लिए प्रयोग किया जाता है। चूँकि कंप्यूटर में सूचनाएँ इलेक्ट्रॉनिक तरीके से संग्रहित की जाती है, अतः सूचना के समाप्त होने की संभावना कम होती है। पांचवा है लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी यानी विशाल भंडारण क्षमता होती है। कंप्यूटर, एक कंप्यूटर सिस्टम में डाटा स्टोर करने की क्षमता बहुत अधिक होती है। कंप्यूटर लाखों शब्दों को बहुत कम जगह में स्टोर करके रख सकता है। यह सभी प्रकार के data, pictures, files, programs, games and sounds को कई वर्षों तक स्टोर करके रख सकता है तथा बाद में हम कभी भी किसी भी सूचना को कुछ ही सेकंड में हम प्राप्त कर सकते हैं तथा अपने यूज़ में ला सकते हैं। यानी कंप्यूटर में बहुत सारी फ़ोटो, पिक्चर्स, फाइल्स को रखने की क्षमता होती है। ये अपने आप कभी डिलीट नहीं होता है और इसे सुरक्षित किसी भी फ़ाइल को रखा जा सकता है और इसे बाद में कभी भी मन, जब मन करे तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। छठी विशेषता है डिलीजेंस, कर्मठता। आज मानव किसी कार्य को निरंतर कुछ ही घंटों तक करने में थक जाता है। इसके ठीक विपरीत इसके ठीक विपरीत कंप्यूटर किसी कार्य को निरंतर कई घंटों, दिनों, महीनों तक करने की क्षमता रखता है। यानी कोई भी व्यक्ति लगातार कार्य एक जगह पर बैठकर नहीं कर सकता, वह थक जाता है, लेकिन कंप्यूटर ऐसा नहीं है। उसे जितना देर तक आप चाहे काम उस पर कर सकते हैं, चाहे तो आप चौबीस घंटा भी कर सकते हैं, फिर भी कंप्यूटर पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है।
इसके बावजूद उसके कार्य करने की क्षमता में ना कोई कमी आती है और ना ही कोई कार्य का परिणाम में शुद्धता घटती है। कंप्यूटर किसी भी दिए गए कार्य को बिना किसी रुकावट का करता है, बिना किसी भेदभाव के करता है, चाहे वह कार्य रुचि कर हो या ना हो। सातवीं विशेषता है रिलायबिलिटी, विश्वसनीयता। कंप्यूटर की मेमोरी अधिक शक्तिशाली होती है। कंप्यूटर से जुड़ी हुई संपूर्ण प्रक्रिया होती है, संपूर्ण प्रक्रिया विश्वसनीय होती है। यह वर्षों तक कार्य करते हुए थकती नहीं है तथा स्टोर मेमोरी वर्षों बाद भी एक्यूरेट रहती है। यानी इसमें किसी तरह की कोई गलती नहीं पाई जाती है। इसकी, इसमें एक मेमोरी लगा होता है, उस मेमोरी में सारे फाइल, फ़ोटोज़ वगैरह सारा कुछ रहता है। उसे बाद में भी उस चिप के माध्यम से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। उसमें सारा कुछ एक्यूरेट पाया जाता है, उसमें कोई फाइल खोता नहीं है, उसे आसानी से हम लोग यूज़ कर पाते हैं। आठवां पॉइंट है पावर ऑफ रिमेंबर, याद रखने की क्षमता। व्यक्ति अपने जीवन में बहुत सारी बातें करता है, लेकिन महत्वपूर्ण बातों को ही याद रखता है। लेकिन कंप्यूटर सभी बातें, चाहे वह महत्वपूर्ण हो या ना हो, सभी को मेमोरी के अंदर स्टोर करके रखता है तथा बाद में किसी भी सूचना की आवश्यकता पड़ने पर उपलब्ध कराता है। यानी व्यक्ति जो होता है वे जो इम्पोर्टेंट्स बात होती है उसे ही याद रखती है और जो फालतू की चीज़ें होती है उसे इग्नोर करते, उसे भूल जाते हैं। लेकिन कंप्यूटर ऐसा नहीं है। कंप्यूटर अच्छे बुरे सभी चीज़ों को स्टोर करके रखती है। जैसे आप कंप्यूटर में कुछ गलत चीज़ भी देख रहे हैं तो उसको भी स्टोर करके रखता है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप लोग कंप्यूटर क्या है उसके मीनिंग के बारे में अच्छे से समझे, उसकी विशेषताओं को अच्छे से समझे। ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नों के उत्तर पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।